हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपको बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं रोहिलखंड यूनिवर्सिटी के प्रैक्टिकल और वाइवा के बारे में कि आपके जो प्रैक्टिकल या जो वाइवा हैं वो आखिर कब होंगे। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं तो मेरे साथ वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए और इस वीडियो को अपने अदर फ्रेंड्स के साथ भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। आपको पता ही होगा अभी आपके जो एग्ज़ाम हैं वो 20 मई से स्टार्ट होने जा रहे हैं। यूजी और पीजी कोर्सेज में वार्षिक परीक्षाएँ देने वाले स्टूडेंट्स के जो एग्ज़ाम हैं वो 20 मई से स्टार्ट हो रहे हैं। दोस्तों अगर आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पर ऐड होना चाहते हैं तो व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम चैनल की जो लिंक है वो वीडियो के कमेंट बॉक्स में दी गई। इसके साथ ही आपने अगर अभी तक हमारे ब्लॉग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ब्लॉग चैनल की भी जो लिंक है वो वीडियो के कमेंट बॉक्स में दी गई। ब्लॉग चैनल पर आज ही नया ब्लॉग जो है वो आने वाला है, तो आप ब्लॉग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। बाकी आप हमारे साथ इस तरह से बने रहें। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं आपके प्रैक्टिकल और वाइवा की डेट के बारे में। तो प्रैक्टिकल और जो वाइवा की डेट है वो यूनिवर्सिटी की तरफ से निर्धारित की जाती है, चाहे आप यूजी पीजी किसी भी कोर्स के स्टूडेंट्स हों। तो यूनिवर्सिटी की तरफ से अभी तक प्रैक्टिकल या वाइवा के लिए यूजी पीजी में जिन स्टूडेंट्स की वार्षिक परीक्षाएँ होती हैं उनके लिए अभी तक कोई भी जो डेट है वो घोषित नहीं की गई है प्रैक्टिकल या वाइवा के लिए। सबसे ज़्यादा स्टूडेंट्स का एक ही क्वेश्चन रहता है, वो क्वेश्चन आप यहाँ पर ध्यान से सुने कि हमारा जो प्रैक्टिकल है या हमारा जो वाइवा है वो एग्ज़ाम से पहले होगा या फिर एग्ज़ाम से बाद में होगा। तो जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर ये जानना चाहते हैं कि उनके जो प्रैक्टिकल या जो वाइवा हैं वो एग्ज़ाम से पहले हो जाएंगे या फिर बाद में होंगे, तो इसके लिए आपको यहाँ पर समझना होगा। अभी आपको पता ही होगा आपके एग्ज़ाम 20 मई से हैं, ठीक है, यूजी और पीजी कोर्सेज में रेगुलर प्राइवेट सभी स्टूडेंट्स के, ठीक है। और यहाँ पर अभी तक यूनिवर्सिटी ने प्रैक्टिकल या वाइवा के लिए कोई भी जो डेट है वो अनाउंसमेंट नहीं की है। तो अभी ये तो कह पाना पॉसिबल नहीं है कि आपके जो प्रैक्टिकल या जो वाइवा है वो आखिर किस डेट में होंगे। लेकिन एक चीज़ आपको समझना होगी कि आपके जो एग्ज़ाम है वो लगभग जून तक चलने वाले हैं, ठीक है। और यूनिवर्सिटी को रिजल्ट भी जल्द से जल्द देना होता है ताकि स्टूडेंट्स जो है वो नेक्स्ट क्लास में एडमिशन ले सकें, ठीक है। तो ऐसे में आपके जो प्रैक्टिकल या जो वाइवा होंगे, ठीक है, वो आपके एग्ज़ाम के बीच में ही हो जाएंगे, यानी कि आपके एग्ज़ाम चलते होंगे और आपके एग्ज़ाम में जिस दिन छुट्टी होगी उस दिन आपका जो प्रैक्टिकल या जो वाइवा है वो कॉलेज की तरफ से करा लिया जाएगा। लेकिन एक चीज़ आपको ध्यान रखना, यूनिवर्सिटी उसके लिए डेट अनाउंसमेंट करेगी, ठीक है। अभी यूनिवर्सिटी ने कोई भी जो डेट है वो जारी नहीं की है। एग्ज़ाम की डेट आपकी आ चुकी है, 20 मई से परीक्षाएं होंगी। इसके एग्जाम स्कीम आप यूनिवर्सिटी की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं, हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी उपलब्ध है, वहाँ से आप अपनी एग्जाम स्कीम डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा अब क्या करेगी यूनिवर्सिटी जो है आपकी यूजी पीजी जो भी कोर्स हैं जिनकी अभी परीक्षाएं होंगी 20 मई से, उनकी अब एग्जाम स्कीम आएगी। कौन सी वाली? प्रैक्टिकल के लिए। प्रैक्टिकल और जो वाइवा होते हैं उनकी जो डेट है वो यूनिवर्सिटी की तरफ से घोषित कर दी जाएगी। यूनिवर्सिटी किसी भी डेट में बोल सकती है, बोल सकती है कि 30 मई से लेकर आप यहाँ पर 15 जून तक प्रैक्टिकल करा लीजिए, या यहाँ पर आप कह सकते हैं कि 1 जून से लेकर 30 जून तक करा लीजिए। ये यूनिवर्सिटी के ऊपर डिपेंड करता है वो किस डेट में यहाँ पर कॉलेज वालों को परमिशन देती है। यूनिवर्सिटी जो भी डेट बताएगी कॉलेज वाले उस डेट में आपके जो प्रैक्टिकल या जो वाइवा है वो करा लेंगे। एक चीज़ और ध्यान रखना है, प्रैक्टिकल या जो वाइवा है वो एक दिन में नहीं हो जाएंगे, ना ही दो दिन में हो जाएंगे और ना ही तीन दिन में हो जाएंगे। यूनिवर्सिटी कम से कम पंद्रह से बीस दिन का जो समय है वो कॉलेज वालों को। दूसरा सबसे बड़ा क्वेश्चन यहाँ पर ये आता है कि कुछ स्टूडेंट्स ये जानना चाहते हैं कि सर जी आप ये बता दीजिए हमें कैसे पता चलेगा कि हमारा इस दिन प्रैक्टिकल है या जो वाइवा है, ठीक है। रेगुलर कोर्स के जो स्टूडेंट्स हैं वो कॉलेज जाते होंगे, ठीक है, और आपको तो कॉलेज में जाकर पूछना ही पड़ेगा कि आपका जो प्रैक्टिकल या जो वाइवा है वो किस डेट में होगा। लेकिन आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको डेट पता चल जाएगी कि अभी जो है यूनिवर्सिटी की तरफ से डेट आ गई है, तो उस डेट में जाकर आप अपने कॉलेज में जानकारी ले लेंगे, ठीक है। जो रेगुलर कोर्स के स्टूडेंट्स हैं वो भी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि जब आपको यहाँ से डेट पता चल जाएगी यूनिवर्सिटी की तरफ से जैसी नोटिस आएगा हम आपको जानकारी दे देंगे। उसके बाद आप अपने कॉलेज में कांटेक्ट करके जानकारी ले सकते हैं कि हमारा जो प्रैक्टिकल या जो वाइवा है वो किस डेट में रखा गया है। इसी तरह से प्रैक्टिकल या जो वाइवा होते हैं वो यहाँ पर प्राइवेट कोर्स के स्टूडेंट्स के लिए भी होते हैं, ठीक है। पीजी कोर्सेज में हम यहाँ पर बात करें, प्राइवेट कोर्स में फाइनल ईयर में पीजी कोर्स में आपको वाइवा देना पड़ता है, ठीक है, चाहे आप M A, M S C, M com के स्टूडेंट्स हों, ठीक है, तो एमएससी तो रेगुलर ही होती है एमए एम कॉम के लिए। तो प्राइवेट कोर्स में पीजी कोर्सेज में भी यहाँ पर आपको वाइवा देना होता है फाइनल ईयर में, तो उसकी डेट भी आपको कॉलेज से ही पता चलती है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, ये ना सोचिए कि कॉलेज वाले आपको कॉल करके बताएंगे। प्राइवेट कोर्स के स्टूडेंट्स को कॉल वगैरह नहीं आएगी क्योंकि उनके पास आपकी जो डिटेल्स है वो उपलब्ध नहीं होगी। तो प्रैक्टिकल या जो वाइवा होगा प्राइवेट कोर्स के स्टूडेंट्स के लिए, जैसे ही यूनिवर्सिटी की तरफ से नोटिस आएगा हम वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी दे देंगे, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसे आपको जानकारी मिल जाती है उसके बाद आप अपने जिस भी कॉलेज से आपने एग्जाम फॉर्म फिल किया उस कॉलेज में आप कॉन्टैक्ट करके वहां पर जाकर, ठीक है, जानकारी ले सकते हैं कि हमारा ये जो प्रैक्टिकल या जो वाइवा जो कुछ भी होता है, ठीक है, वो किस डेट में होगा, तो वहाँ से आपको जानकारी कॉलेज से दे दी जाएगी। आपका जो वाइवा है वो इस डेट में होगा। फाइल वगैरह भी आपको बनाना पड़ती है, ये सारी चीज़ें आपको कॉलेज से ही पता चलेंगी, ठीक है, कि फाइल किस तरह से बनाना है, क्या सारी चीज़ें होती हैं। तो ये सारी चीज़ें स्टूडेंट्स के मन में यहाँ पर कन्फ्यूज़ रहती हैं। कोई भी स्टूडेंट्स ये ना सोचे कि अगर हम पीजी कोर्स के प्राइवेट स्टूडेंट्स हैं, फाइनल ईयर में हैं तो वाइवा नहीं होगा, वाइवा आपको देना होगा, ठीक है। जो स्टूडेंट्स ऑलरेडी पीजी कोर्स कर चुके हैं प्राइवेट फाइनल ईयर के, ठीक है, उन स्टूडेंट्स से आप जानकारी ले सकते हैं कि वाइवा आपको देना ही होता है और कॉलेज में जाकर ही आपको जानकारी लेना होगी, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपको कॉलेज वाले फ़ोन करके बताएंगे या घर पर कोई चिट्ठी आएगी डाकखाने से, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं होगा। प्रैक्टिकल या जो वाइवा होगा आपका जब एडमिट कार्ड आएगा तो उसमें आप वहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा, वहाँ पर लिखा हुआ होगा as per college schedule, as per college schedule, यानी कि कॉलेज के शेड्यूल के अकॉर्डिंग ये जो वाइवा है वो आपको कराया जाएगा। आपके एडमिट कार्ड में लिखा हुआ आ जाएगा, प्रैक्टिकल या वाइवा जो कुछ भी होगा, वाइवा लिखा हुआ आ जाएगा, प्रैक्टिकल होगा तो प्रैक्टिकल लिखा हुआ आ जाएगा। उसके सामने डेट लिखी हुई नहीं होगी, ठीक है, क्योंकि वो जो डेट है वो अलग अलग कॉलेजेस में अलग अलग होगी, ठीक है। और जो एडमिट कार्ड है यूनिवर्सिटी की तरफ से आते हैं, तो सभी कॉलेजेस की जो प्रैक्टिकल या वाइवा की डेट होगी कॉलेज वाले अपनी मर्जी से कराएंगे। यूनिवर्सिटी जो है एक महीने तक का समय दे सकती है। अब एक महीने में कौन सा कॉलेज कौन से सब्जेक्ट का वाइवा किस दिन कराएगा ये आपके कॉलेज को पता होगा, तो आपको अपने कॉलेज से ही जानकारी लेना होगी। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। जैसे यूनिवर्सिटी की तरफ से डेट आएंगी आपको जानकारी दे दी जाएंगी, उसके बाद आप अपने कॉलेज में कॉन्टैक्ट करके अपनी जो डेट है वो कंफर्म कर लीजिए, तभी आपके समझ में आएगा, अन्यथा आप ऐसे ही फिरते रहेंगे तो आपको और भी ज़्यादा परेशान होंगे। तो आप हमारे साथ इस तरह से बने रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बाकी दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much for watching this video.